नमो मित्रों, जैसा आप जानते हैं आजकल समाचार में, समाचारों में बी.बी.सी द्वारा बनाया गया एक वृत्तचित्र है जो दो भागों में बनाया गया है और जिस पर बहुत राजनीति हो रही है, जिस पर भारतीय प्रशासन ने प्रतिबंध लगाया है, लोग इसको देख रहे हैं, दिखा रहे हैं, इसका विरोध हो रहा है। इस पर जैसा सब हम जानते हैं, जो जिस पक्ष को लेने वाला है उसी पक्ष को लोग ले रहे हैं। जो इस वृत्तचित्र में दिखाया गया है दो भागों में है। जहाँ तक मेरी जानकारी है कुछ भी नया तो नहीं है, जो पिसी हुई बातें हैं उन्हीं को पीसा गया है और बी.बी.सी का पूर्वाग्रह भी किसी से छिपा नहीं है। अभी मैं एक उदाहरण देता हूँ आपको। कुछ दिनों पूर्व मैंने बी.बी.सी पर एक लेख लिख, इनके, इनकी वेबसाइट पर, जाल केंद्र पर एक लेख पढ़ा था, जो लेख था नेपाल में हो रहे धर्मांतरण मतांतरण को लेकर। तो नेपाल में एक विशिष्ट मत के लोग मतांतरण करा रहे हैं और जहां उस मत के लोगों की संख्या कुछ भी नहीं थी, वहां लाखों लाखों, उन क्षेत्रों में लाखों लाखों अब उस मत के अनुयायी हो गए हैं। उस पर एक लेख था जिसमें कोरिया के दो, दो अथवा एक कोरिया के मतांतरण करवाने वालों का साक्षात्कार था और उनके विचार थे। इस लेख में ऐसी बातें लिखी गई थीं जो कोई निष्पक्ष समाचार पत्र कैसे लिख सकता है, मैं सोच रहा था। उसमें ऐसा लिखा गया जो मतांतरण करा रहा है उसके उसके शब्दों में लिखा गया है, मैं यहाँ आया तो मैंने इतनी सारी मूर्ति पूजा देखी, ये तो बहुत बड़ा आ, आ, मुझे धक्का लग गया, ये तो बहुत बड़ा शौक था मेरे लिए। ऐसी बातें क्या किसी समाचार पत्र को लिखनी चाहिए? इस प्रकार एक बी.बी.सी का पूर्वाग्रह तो रहता ही है और कुछ विषयों में तो बहुत अधिक रहता है। आज मैं इसी वृत्तचित्र पर जो अल जजीरा में समाचार पर पढ़ा है, छपा है, क्षमा कीजिए, उसे पढ़ रहा था। अल जजीरा ने जो छापा है उसमें यह लिखा, यह तो लिखा है यूसी बनर्जी द्वारा जो समिति थी, के नेतृत्व में जो समिति थी उसने कह दिया था जो जो आग लगी थी वह दुर्घटना थी, पर वहीं छोड़ दिया है। उसके आगे यह नहीं लिखा है भारतीय न्यायालयों ने ही उस समिति को असंवैधानिक घोषित किया था और भारतीय न्यायालयों ने ही इसके पश्चात जो रेलयान में आग लगाई गई थी उसके लिए लोगों को दोषी पाकर दंड भी दिया था, यह तो नहीं लिखा है। तो एक पक्षीय जो समाचार है अल जजीरा में भी छपा है इसी को लेकर। तो इसी प्रकार मैं मैं तो यह मानता हूँ जो बी.बी.सी का वृत्तचित्र है वह पूर्वाग्रह से ग्रस्त है और इसमें कोई ऐसी नई बात तो है नहीं, सब पुरानी बातों को ही दोबारा पीस कर कूट कर परोसा जा रहा है।
और मुझे लगता है इस पर भारतीय प्रशासन ने कुछ शीघ्रता में निर्णय लेकर इसको प्रतिबंधित किया है, क्योंकि इसको इस पर प्रतिबंध नहीं लगाते तो कोई देखता ही नहीं। यह विषय तो ऐसे ही चुप हो जाना था क्योंकि आजकल तो चमत्कार की ही चर्चा चल रही है दिनों रात, तो इस पर तो कोई ध्यान देता ही नहीं और लोग भूल भी जाते। एक चलचित्र बना था परजानिया करके, वह भी गुजरात के दंगों पर बना था, उसे भी लोग भूल गए हैं। और जब भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने जब भारत के प्रधानमंत्री को निर्दोष घोषित कर ही दिया है तो फिर कोई प्रश्न उठता ही कहाँ है। जब पूरी जांच हो चुकी है, जब कोई प्रमाण मिला नहीं है उनकी संलिप्तता का, तो फिर भारतीय जनमानस तो आश्वस्त है ही, भारतीय जनमानस तो अधिकांश भारतीय जनमानस तो मान ही चुका है, ऐसा कुछ था ही नहीं। पर इसको फिर से, और जो द्वितीय भाग है उसमें वही बातें जो कुछ दिनों पहले तक चल रही थी, ये जो लिंचिंग को लेकर, जो सामूहिक वध को लेकर, जो ऐसा नहीं है एक विशिष्ट समुदाय का ही हुआ, के लोगों का ही हुआ है। भारत में सामूहिक रूप से हिंसा, किसी का वध करना, ऐसी दुर्घटनाएं बहुत बहुत लज्जाजनक हैं, परंतु ऐसा नहीं है ये केवल एक समुदाय के लोगों के साथ हुई हैं, ये तो होती ही रहती हैं और इनको रोका जाना चाहिए। इनके जो इसमें अपराधी पाए जाएं उनको उचित जांच के पश्चात दंड मिलना चाहिए। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ ये क्षम्य है, ये अक्षम्य घटनाएं हैं, पर इसको सीधा मोदी से जोड़कर और एक अपना कथानक गढ़ लेना और उसको बेचना, तो ये तो बी बी सी का पूर्वाग्रह है ही। और आ, कुछ लोगों ने इसकी निंदा भी करी है कि इसमें तो झूठ ही बोले गए हैं, तो मैंने वृत्तचित्र तो देखा नहीं है, परंतु मैं इतना कह सकता हूँ भारतीय प्रशासन ने जो इसको प्रतिबंध, इस पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय किया, उसके स्थान पर यदि ये एक इसके उत्तर में एक वृत्तचित्र बना देते, और बनाने वाले बहुत लोग हैं, भारतीय प्रशासन के पक्ष में ही बहुत लोग हैं जो इसको बनाकर बी बी सी के वृत्तचित्र की धज्जियां उड़ाने वाला एक वृत्तचित्र बनाकर उसे इसका यदि विमोचन करते, इसको लोगों के सामने लाते और फिर प्रधानमंत्री सहित जो भी सत्ता पक्ष के समर्थक हैं वे इसे सामाजिक संचार माध्यमों पर इसको साझा करते, तो मुझे लगता है उसका प्रभाव और अधिक होता, क्योंकि वृत्तचित्र का उत्तर तो वृत्तचित्र ही है। जैसे पुस्तक का उत्तर पुस्तक है। यदि कोई पुस्तक में कुछ ऐसा लिखा गया है जो आपको लगता है उचित नहीं है, अर्धसत्य है, झूठ है, एक प्रकार से बहकाने वाला काम है, तो उसके उत्तर में आप एक पुस्तक लिखें जिसमें उन अर्धसत्यों की, उन झूठों की, उन बहकाने वाली बातों की धज्जियाँ उड़ाते हुए सत्य को स्थापित करें। तो ऐसा कार्य होना चाहिए था। भारतीय मीडिया तो एक एक बात माननी पड़ेगी, बी.बी.सी दूसरे देशों में जाकर ऐसे वृत्तचित्र बनाता तो है, भारतीय मीडिया क्या ये करता है? भारतीय मीडिया तो केवल टीआरपी बटोरने के चक्कर में वहीं लगा रहता है। भारतीय मीडिया को तो क्रिकेट से, बॉलीवुड से और आजकल चमत्कारों से कोई अवकाश ही नहीं मिलता है। तो एक बात तो माननी पड़ेगी, बी.बी.सी कुछ काम तो कर रहा है, भले ही पूर्वाग्रह से ग्रस्त कर रहा हो, कुछ कर तो रहा है, कुछ एजेंडा चला तो रहा है। <laughs> तो यह बात माननी होगी। और भी और भी उपाय हैं जो किए जा सकते थे। मैं आ, मुझे आश्चर्य हो रहा है इस पे प्रतिबंध जो लगाया गया, प्रतिबंध लगाने के अतिरिक्त और बहुत से उपाय किए जा सकते थे। कान मरोड़ने के बहुत से उपाय हैं जो आ, किए जा सकते थे और इसका उत्तर दिया जा सकता था। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ। मैं देखिए किसी पक्ष की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी आ, आ, किसी राजनीतिक दल की बात नहीं कर रहा हूँ, पर एक जो उदाहरण था जो दो सहस्त्र उन्नीस के चुनावों में विपक्षी दलों ने एक आरोप लगाया, चौकीदार चोर है, इसको दिन रात वे लोग जपते रहे। इसके उत्तर में क्या हुआ आप जानते हैं। आप जानते हैं इसी को इन्होंने सत्ता पक्ष ने इसी चौकीदार शब्द को अपनाकर सबके ट्विटर हैंडलों पर लगवाकर और एक गाना निकाल दिया, मैं भी चौकीदार हूँ, और उससे इन्होंने पूरा दाव पलट दिया। तो ये नीति मुझे अच्छी लगी। आप आप पर कोई आक्रमण कर रहा है तो आप उसी बाण से उसी पर आक्रमण करें। तो यही मुझे लगता है यहाँ होना चाहिए था। आ, पर जो भी है, अब प्रशासन ने जिस भी कारण से इस पर प्रतिबंध लगाया है, पर ये कुछ बातें देखकर मुझे आश्चर्य हो रहा है, कुछ बातें सुनकर आश्चर्य हो रहा है कि उस उस वृत्तचित्र को अब कोई विश्वविद्यालय दिखा रहा है, वहाँ पर बिजली गुल हो रही है, अब वहाँ पर पुलिस आ रही है, वहाँ पर हिंसा हो रही है, पथराव हो रहा है। एक वृत्तचित्र पर तो <laughs> ऐसा नहीं होना चाहिए भारत जैसे देश में। जो दिखा रहा है दिखाए, आप उसको उसका उत्तर निकालें, उसके विपक्ष में कुछ प्रकाशित करें और सहानुभूति रखने वाले सत्ता पक्ष तो अब बहुमत तो भारत का है ही, पिछले दो चुनाव से तो ऐसा ही लगता है, तो हो तो सकता ही है कोई एक उत्तर में वृत्तचित्र बनाए और उसको सब लोग देखें, प्रकाशित करें। पर हाँ, एक बात मैं अवश्य कहूँगा, बी.बी.सी, अल जज़ीरा आदि, वैसे तो कोई भी मीडिया का चैनल हो उसका पूर्वाग्रह रहता ही है, पर कई कई विषयों में इनका पूर्वाग्रह बहुत एक सीमा के पार हो जाता है तो उसका उसका उत्तर देना चाहिए। तो यही मेरे विचार हैं। वृत्तचित्र तो मैंने देखा नहीं है, पर आप देखिए जो लोग इसको दिखा रहे हैं, जो लोग इसको ट्विटर पर डाल रहे हैं, वे सब लोग धुर मोदी विरोधी हैं। और जो लोग इसका, इस पर प्रतिबंध लगाने की मांग कर रहे हैं, जो लोग इसकी कड़ी निंदा कर रहे हैं, वे सब मोदी समर्थक हैं। तो यह कोई आश्चर्य नहीं है जो हो रहा है, पर इसको और अच्छे ढंग से इसका उत्तर दिया जा सकता था, इतना मैं कहना चाहता हूँ। जहाँ तक जो आरोपों की बात है, वो ऐसे आरोप तो लगते ही आए हैं, और इन सब आरोपों को भारतीय न्यायालयों ने निरस्त कर दिया है। तो अब सोचने के लिए क्या बचा? यदि हम अपने देश में अपने सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को ही नहीं मानेंगे तो किसे मानेंगे? तो यह भी एक विचारणीय विषय है। इसी के साथ आज के वक्तव्य को विराम देता हूँ। नमो।